नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Harish Academy. मैं हूं हरीश और आज हम बात करने वाले हैं Number System के अगले पार्ट की। और इस पार्ट में संख्याओं की इकाई का अंक ज्ञात करना, इसके अलावा एक से सौ के बीच ऐसी कितनी संख्या है जो छह से विभाज्य होंगी या पांच से, या जो भी संख्या है विभाज्यता से संबंधित जो Number System है वो पढ़ेंगे। इसके अलावा अंक से संबंधित पढ़ेंगे कि जैसे इकाई का अंक ये है, दहाई का अंक ये है, अंकों को पलट देने पर जो संख्या बनती है, मतलब इससे संबंधित जितने भी टाइप के क्वेश्चन होते हैं वो हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं इसमें संख्याओं की इकाई का अंक कैसे ज्ञात करते हैं। ये भी आपको ज्यादातर पता होगा, लेकिन इसमें भी हम कुछ इंटरेस्टिंग चीजें बताएंगे जो आपको शायद मजा आएगा उसको इस तरीके से पढ़ने में। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देख रहे हैं आपको, यहाँ पर एक संख्या दी हुई है, संख्याओं की इकाई का अंक ज्ञात कीजिए। यहाँ पर पंद्रह सौ बहत्तर के ऊपर सड़सठ की पावर है या कोई भी संख्या है, ये तो मैंने ऐसी फॉर एग्जाम्पल ले लिया है। यहाँ पर तीन सौ इक्यासी के ऊपर एक सौ निन्यानवे की पावर है। इसके अलावा यहाँ पर एक लंबा सा क्वेश्चन दिया है, दो सौ सत्रह के ऊपर इतने पावर, इतने पावर, इतने पावर, इतने इंटू इंटू सब में इकाई का अंक सबको मिला करके ज्ञात करना है। तो इससे पहले मैं आपको एक छोटी सी जानकारी दे देता हूं ताकि आप इनको बहुत ही आसानी के साथ इनको सॉल्व कर सकते। तो ये पहला नियम है कि घात में आपको चार का भाग देना है। जैसे कि अगर मैं कहूं मेरे पास एक क्वेश्चन आ जाए कि पांच सौ बासठ में, पांच सौ बासठ में अगर पावर है पांच चार तीन तीन, ठीक है, कोई भी घात है, तो हमको क्या करना है, सबसे पहले चार का भाग देना है। तो चार का भाग देना है तो चार एक कम चार, कितना बचा यहाँ पर एक बचा चार, चार तीन बारह, इसके बाद चार पंचे बीस, है ना, इसके बाद चार अट्ठे बत्तीस, कितना बचा शेषफल एक बच गया आपका। कितना बचा शेषफल एक बचा, मतलब हमारे पास ये सब संख्या खत्म, जो शेषफल है उसको इसके ऊपर पावर चढ़ा दो, मतलब एक की पावर बची। फिर भी आपको क्या करना है, लास्ट डिजिट बेस लेना है, मतलब दो के ऊपर एक की पावर कहलाइए, आपको याद रखना है, क्योंकि हमको क्या चाहिए, इसका चाहिए हमको कि इकाई का अंक क्या होगा, तो सिर्फ आप लास्ट के अंक से मतलब रखो, मतलब एक की पावर है, मतलब इकाई का अंक क्या होगा, दो होगा। उसी प्रकार से अगर मान के चलो इसके ऊपर दो की पावर हो जाती, उसी प्रकार से मान के चलो पांच सौ बासठ के ऊपर दो की पावर हो जाती, जब भाग दे देती चार का, तो क्या हो जाता, सिर्फ आपको ये इकाई का अंक देखना है, इसको दो बार गुणा कर देते, मतलब इकाई का अंक चार आएगा। अगर तीन के ऊपर आएगी तो तीन की हो जाएगी, तीन बार गुणा कर देंगे, दो दूनी चार दूनी आठ, यानी इकाई का अंक आठ आ जाएगा। इसके अलावा अगली बार क्या होगा, चार की घात आ जाएगी, मान के चलो बच गया दो के ऊपर चार की पावर बची, तो वही करेंगे दो दूनी चार, है ना, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, मतलब इकाई का अंक क्या आ जाएगा आपका, छह आ जाएगा। इसके बाद चार बार होने के बाद इससे ज्यादा तो होगा नहीं, क्योंकि हम ऑलरेडी चार का भाग दे रहे हैं, और चार का ही भाग क्यों देते हैं ये भी बहुत अच्छी तरीके से आपको पता होना चाहिए। जैसे कि मैं कहूं अगर दो के ऊपर एक की पावर है तो दो आएगा, दो के ऊपर दो की पावर है तो इकाई का अंक क्या आ जाएगा, चार आएगा।
दो के ऊपर अगर तीन की पावर है तो इकाई का अंक क्या आ जाएगा, दो दूनी चार दूनी आठ, है ना। इसके अलावा दो के ऊपर अगर चार की पावर है, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, तो ये सोलह जाएगा। जैसे ही अगला पांचवी बार जाएगा आपका दो के ऊपर पांच की पावर जाएगी तो क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, मतलब इकाई का अंक फिर से क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो इसलिए हमेशा ये चार का भाग दे दिया है, ये इसके पीछे लॉजिक है कि चार का ही भाग दिया जाता है, क्योंकि हर पांचवी बार में क्या है वही अंक रिपीट होने लगते हैं। जैसे कि अगर छह की पावर देंगे तो अगली बार क्या आ जाएगा, ये चार आ जाएगा। जैसे कि दो गुणे दो कर देंगे तो दो दूनी चार, ये अगली बार छठवें में क्या आ जाएगा, चौथा अंक आ जाएगा। तो इस प्रकार से हर पांचवें बार में क्या है कि वही संख्या रिपीट होने लगती है इकाई के अंक की, तो इसलिए चार का भाग दिया जाता है। ठीक है, ये बात I hope आपको ये क्लियर हो गई होगी। तो कैसे करना है आपको, ये करना है चार का भाग देके जो रिमाइंडर बचता है वो इकाई के अंक पे आपको उसको अप्लाई कर देना है। तो ये चीजें तो आपको क्लियर हो गई होंगी, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं, जैसे मान लीजिए एक बार और कोई देख लेते हैं संख्या, जैसे हमने कहा कि भाई नौ के ऊपर अगर पांच चौवन की पावर है, ठीक है, नौ के ऊपर यहाँ पे कोई भी संख्या दे दो, पांच सौ छप्पन कुछ भी दे दो, संख्या से कोई मतलब नहीं, सिर्फ आपको पावर से मतलब है, क्योंकि हमें इकाई का अंक चाहिए ना, तो हमें इकाई के अंक से ही मतलब होना चाहिए। तो इसमें देंगे हम चार का भाग, तो चार एकम चार, कितना बचा यहाँ पर, एक बचा, तो चार दूनी आठ, चार तीन बारह, ठीक है, कितना बचा रिमाइंडर, दो शेषफल बचा। तो अब सिर्फ हम नौ के ऊपर दो की पावर चढ़ा देंगे, इस साइड जो भी है उसको लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो नौ का आप सिर्फ लास्ट वाले डिजिट नौ गुणे नौ कर सकते हैं, मतलब नौ नाम इक्यासी, मतलब इकाई का अंक क्या बचेगा, एक आएगा इकाई का अंक, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये चार की पावर से आप निकाल सकते हैं। लेकिन अब भाई अगर हमारे पास इसको फास्ट करना है तो इससे तो बहुत समय लगेगा, तो फिर हमारे पास एक और तरीका है जिसको अगर आप याद रखेंगे तो आप उससे बहुत आसानी से बहुत जल्दी निकालने लगे, लेकिन आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। लेकिन ये तो तरीका यूनिवर्सल है, ये सबको पता रहता है, ठीक है। तो वो तरीका कौन सा है, वो है कि अगर इकाई के अंक में किसी संख्या के इकाई के अंक में जीरो, एक, पांच और छह आता है, इकाई के अंक में जीरो, एक, पांच और छह आता है, तो इकाई का अंक वही रहेगा, यानी नो चेंजेस रहेंगे, नो चेंजेस रहेंगे, इकाई का अंक वही रहेगा, चाहे आप इसके ऊपर कितने की भी पावर चढ़ा दो। जैसे मैं कहूं कि पांच सौ पैंसठ के ऊपर, पांच सौ पैंसठ के ऊपर छह हजार पांच सौ नब्बे कितने की भी पावर दे दो, छह हजार पांच सौ नब्बे की पावर है तो इकाई का अंक क्या होगा, तो आपको चार का भाग नहीं देना, इकाई का अंक पांच है तो आंसर ही इकाई का अंक पांच ही रहेगा। ये आपका यूनिवर्सल है, नो चेंजेस हो जाएंगे। इकाई का अंक जीरो है तो जीरो ही रहेगा। क्यों रहता है ऐसा, लेकिन क्यों क्यों जरूर आप लगाया करो, अगर आपको उसकी अंदर तक जाना है, उस चीज को समझना है तो ये जरूर बोला करो टीचर से कि क्यों, ऐसा होता है तो क्यों, ये ट्रिक बनी है तो क्यों, तो क्यों का जैसे आप लगाना शुरू कर देंगे तो आपको वो चीजें एकदम क्लियर होने लगेंगी, वो दिमाग में आपको बैठने लगेगा। जैसे कि मैं कहूं ऐसा क्यों होता है कि भैया इसमें नो चेंजेस होता है, क्योंकि भाई साहब जीरो में अगर कितने की भी पावर चढ़ा दो, जीरो को गुणा जीरो में करोगे तो लास्ट में जीरो ही आएगा। इसका चाहे आप कितने बार भी गुणा कर दोगे तो जीरो ही आएगा। इसी प्रकार से मैं कहूं, जैसे कि मैंने कहा पांच सौ इकतालीस, तो इकाई का अंक ये है। अब इसमें कितने की पावर चढ़ा दो, जैसे नौ की नौ सौ चौवन की चढ़ा दो तो भाग दूंगा। अब इसमें कितने की भी पावर चढ़ा दो, एक की, दो की, तीन की, चार की, तो क्या होगा, एक का जब एक में गुणा होगा तो एक ही आएगा। जैसे इकाई का अंक ले लो आप, अब इकाई, क्योंकि हमें इकाई से मतलब है इकाई के अंक से, तो एक में आप कितने भी बार गुणा करोगे करते जाओगे तो इकाई का अंक एक ही है, तो आपका आंसर इकाई का अंक एक ही आएगा, क्योंकि हमें सिर्फ इकाई के अंक से मतलब है। उसी प्रकार से छह है तो छह में आप कितने भी बार छह का गुणा करते जाओ, कितने भी बार कर लो, लेकिन लास्ट में आपको छह ही आएगा। ठीक है, तो इसलिए इसमें नो चेंजेस रहते हैं। I hope आपकी ये चीजें बिल्कुल समझ में आ रही होंगी। तो ये चार अंक आप दिमाग में बैठा लो कि अगर ये चार अंक आते हैं उसमें कितने की भी पावर चढ़ा दो, इकाई का अंक अगर ये चार है तो उसमें आप कितने की पावर चढ़ा दो, वही का वही इकाई का अंक आएगा, बिना देखे आप बिल्कुल लगा सकते हैं। ठीक है, इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद हमारे पास जीरो, एक और पांच और छह, ये चार अंक तो खत्म हो गए। अब हमारे पास जो अंक बचते हैं, एक और अंक है चार और एक अंक ले लेते हैं हम नौ। इसमें अगर, इसमें अगर घात अगर आपकी इकाई का अंक देखना है, अंक है, मान लीजिए कोई भी अंक है, तो ये आपको याद रखना है चार में अगर घात कैसी है, सम है, घात कैसी है, सम है, तो आपका इकाई का अंक छह ही आएगा। जैसे कि अगर मैं यहां कहूं पांच सौ और ये बासठ, तो ये कैसी घात है, ये सम है, तो सम में आपका छह ही इकाई का अंक आएगा। बस आपको कुछ नहीं देखना। सबसे पहले यहां देखना है unit digit कितनी है आपकी, फोर है, तो फोर में अगर घात कैसी है, सम है, ये घात कैसी है, सम है, यानी दो का भाग पूरा पूरा चला जाता है, तो इकाई का अंक हमेशा छह ही बचेगा। अगर विषम है तो इकाई का अंक हमेशा चार ही बचेगा। बिल्कुल आप इसको दिमाग में बैठा लो। उसी प्रकार से नौ में है, अगर घात कैसी है आपकी, घात अगर ये सम है तो इसमें इकाई का अंक एक रहेगा। अगर घात विषम है तो क्या होगा, अगर घात विषम है तो इकाई का अंक इसमें नौ ही रहेगा, यानी विषम नौ, विषम चार, चार की चार ही, विषम में हमेशा वही का वही रहेगा। तो ये चार अंक आपके आ गए और दो और ये हो गए, तो चार दो छह अंक तो आपके बिल्कुल क्लियर हो गए, मतलब आपका सिक्सटी परसेंट काम क्लियर हो गया। अब सिर्फ बचे चार अंक, कौन से, दो, और इसके अलावा कितना बचा, तीन, इसके बाद आपका बचा सात और एक बचा आठ। इनमें आपको चार का भाग देना ही पड़ेगा, तभी आपका निकलेगा। ठीक है, तो ये चीजें बिल्कुल दिमाग में बैठा लो कि अगर नौ के ऊपर इकाई का अंक क्या है, मान ली-, मान लीजिए कोई डिजिट है पांच सौ और ये निन्यानवे, इसमें अगर इकाई का इसमें अगर कोई भी पावर चढ़ा दी, पांच सौ चौसठ मैंने पावर चढ़ा दी, ये कैसी है भाई? सबसे पहले हमने देखा unit digit कितना है, नाइन है। भाई नाइन याद रखो, नाइन में अगर सम है तो इकाई का अंक क्या बचेगा, एक बचेगा। तो इकाई का अंक क्या होगा, एक होगा। बस आंख बंद करके सिर्फ यहाँ एक लिख दो कि आंसर इसका एक हो जाएगा। लेकिन अगर घात कितनी है, यहाँ पैंसठ होती यानी विषम होती, तो इकाई का अंक क्या होता, नाइन होता। बस यही आपको लगाना है। बाकी आपको अगर इनके अलावा कोई अंक है तो आपको चार का भाग देना ही पड़ेगा। ठीक है, I hope आपको ये चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब आप इसके क्वेश्चन करते हैं तो आपको और क्लियर होगा। जैसे कि पहला क्वेश्चन है पंद्रह सौ बहत्तर, अब यहाँ पर दो है तो उन छह में से कोई नहीं है, मतलब हमको चार का भाग देना ही पड़ेगा। तो देर मत लगाओ, सीधे भाग दे दो। चार का भाग देंगे, चार एकम चार, दो बचेगा, चार पंचे बीस, चार छंग चौबीस, चार छंग चौबीस, यानी कितना बचा आपके पास, तीन बचा रिमाइंडर। मतलब दो के ऊपर आप तीन की पावर कर दो, यानी दो गुणे दो गुणे दो, मतलब दो दूनी चार दूनी आठ, इकाई का अंक क्या हो जाएगा आपका आठ, ये आंसर हो जाएगा। उसी प्रकार से तीन सौ इक्यासी है, मतलब यहाँ पर एक आपको दिख गया, एक दिख गया तो कितने की भी पावर हो, इकाई का अंक क्या होगा, एक ही होगा आंसर आपका। वैसे आपको कुछ नहीं देखना क्योंकि unit digit क्या है, मैंने क्या पढ़ा था, जीरो एक पांच छह, ये है अगर इकाई का अंक तो क्या है, यही आंसर रहेगा, नो चेंजेस हो जाएंगे, तो वही मैंने यहां पर कर दिया। उसी प्रकार से ये दूसरा इतना लंबा दिया हुआ क्वेश्चन है, इसमें हमें इकाई का अंक ज्ञात करना है। तो यहाँ सात है, मतलब आपको चार का भाग देना ही पड़ेगा, कर लो। ठीक है, तो चार धाम चालीस, तो यहाँ पर कितना बचा, एक बचा, और चार की बारह मतलब एक शेष पर बचा, मतलब सात के ऊपर एक पावर मतलब सात ही रहेगा। इंटू क्या कर दिया हमने, अब यहाँ पर इकाई का अंक नाइन लिख गया, अब नाइन दिख गया तो अब याद करो अगर आपका विषम है तो रिमाइंडर नाइन ही बचेगा, अगर सम है तो फिर एक बचेगा, है ना। तो यहाँ क्या है, विषम है तो विषम में हमेशा नौ ही रहेगा, तो नौ लिख दो इकाई का अंक, याद आ गया आपको। अब यहाँ पर इकाई का अंक क्या है, चार है, तो याद करो इकाई में अगर सम है, सम है तो क्या करना पड़ेगा, सम है तो छह, अगर विषम होता तो हमारे पास चार ही रहता, तो ये क्या है, सम है, तो सम में आपका यहाँ पर छह आ जाएगा, कितना आ जाएगा, छह आ जाएगा। इसके अलावा इंटू लगा तो इंटू लगा दो, यहाँ पर कितने की दो है तो हमको इसमें चार का भाग देना ही पड़ेगा, तो चार का भाग देंगे, चार दूनी आठ, यहाँ पर दो आ गया है ना, पूरा चला गया, चार ती बारह मतलब पूरा पूरा कट गया, तो ये जीरो हो गया, चार ती बारह मतलब पूरा पूरा कट गया। तो अब पूरा पूरा जब कट जाता है ना, तो मैंने बताया था कि अगर पूरा पूरा कट जाए तो उसकी पावर यहाँ पर चार ही लिखना है। क्या लिखना है, पावर जीरो नहीं लिखना, जीरो का मतलब चार ही होता है। तो यहाँ पर दो के ऊपर चार की पावर मतलब दो दूनी चार, दूनी आठ, दूनी सोलह, मतलब क्या हो जाएगा, इकाई का अंक छह हो जाएगा। तो यहाँ छह बस लिख दो, तो छह छह छत्तीस, तो ये छत्तीस हो गया। फिर छह को लो, इसमें गुणा कर दो, नौ छक्का चौवन, फिर चौवन में पांच चार चौवन, तो चार को लो, यहाँ गुणा कर दो, तो सात चौको अट्ठाईस, मतलब इकाई का अंक क्या हो जाएगा आपका आठ हो जाएगा। यही आपका आंसर है। बस आपको बिल्कुल आसानी के साथ इसको सॉल्व करना है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, I hope आपको ये चीजें समझ में आ रही होंगी। अगर आपको चीजें समझ में आए तो प्लीज लाइक जरूर कर देना, मुझे अच्छा लगता है। आप कमेंट करके जरूर बताएं कि आपके वीडियो सर मुझे बहुत पसंद आ रहे हैं। अगर आपको पसंद आ रहे हैं तभी तो मेरा इंटरेस्ट बढ़ेगा। तो इस प्रकार से ये होगा इकाई का अंक ज्ञात करना। अब हम थोड़ा सा और दूसरे प्रकार के क्वेश्चन करते हैं जिसमें आपको मजा आएगा। अगला क्वेश्चन है, एक से सौ तक के बीच में ऐसी कितनी संख्या है जो छह से विभाज्य हैं। तो यहां पर जब छह से विभाज्य कह रहा है तो एक चीज आपको बिल्कुल याद रखना है कि इसमें आपको क्या करना है कि सौ से भाग दे देना है छह का, क्योंकि छह से विभाज्यता के नियम पूछ रहा, तो छह से भाग दे दो तो आपको वो संख्याएं आ जाएंगी। तो छह का भाग दे देंगे तो छह कम छह, छह छह छत्तीस, जो शेषफल बचे इसको भूल जाओ, जितने बार भाग गया है वो आपका क्या हो जाएगा इसका आंसर। कोई बड़ी बात नहीं है। एक से सौ तक के बीच में ऐसी कितनी संख्या है जो छह से विभाज्य है, आंसर आपका सोलह आ गया, क्योंकि छह से भाग दे दो तो वो संख्याएं आ जाएंगी, क्योंकि वो क्या होंगी, छह की मल्टीप्लिकेशन होंगी, है ना। तो छह छह दूनी बारह, छह अठारह, इसलिए हमने छह से भाग दे दिया तो आंसर आ गया सोलह। छह धाम साठ, दस तो साठ के बीच में होंगी, इसके बाद छियासठ, इसके बाद आगे बढ़ते जाओ बहत्तर, तो ये आ जाएंगे आपकी टोटल कितनी है सोलह। जैसे कि अगला क्वेश्चन है, तीन अंकों की कुल कितनी संख्याएं हैं जो छह से विभाज्य हैं। तो तीन अंकों की ऐसी कितनी संख्या है जो छह से विभाज्य हैं, इसके लिए भी आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो आपको पढ़ना पड़ेगा कि तीन अंकों की कितनी संख्या है। तो मतलब मैक्सिमम क्या हो सकता है, नाइन नाइन नाइन, तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या यही है, हम सभी जानते हैं, इससे बड़ी तो होंगी नहीं। तो तीन अंकों की कुल कितनी संख्या है, हम इसके लिए क्या कर सकते हैं, यहां पर अगर हम जो कि छह से विभाज्य हो तो तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, नौ सौ निन्यानवे। ठीक है, ये लिख दिया हमने। अब छह से विभाज्य हो तो छह का भाग दे दो, हमने अभी पढ़ा था, तो छह से भाग दे देंगे तो इससे क्या पूरी संख्या आ जाएंगी, नहीं। इससे क्या होगा कि इसमें दो अंकों वाली भी संख्याएं मिली हुई हैं तो उनको माइनस करना पड़ेगा। यानी दो अंक की सबसे बड़ी संख्या क्या है, निन्यानवे, इसमें से भी छह के भाग दे देंगे, क्योंकि हमें क्या चाहिए, जो छह से विभाज्य हैं, तो ये वाली संख्या इसमें से माइनस कर देंगे तो कितनी संख्या है जो छह से विभाज्य होंगी, तो वो संख्या निकल आएगी। बस छह का भाग दे दो, आप इसमें छह का भाग देंगे तो छह एकम छह, छह छह छत्तीस, छह छह छत्तीस, जो शेषफल बचा छूट जाओ, उसको भूल जाओ, है ना। माइनस कर दो किसका, इससे, तो छह एकम छह, छह छह छत्तीस, वैसे से माइनस कर दो तो आपका जाएगा एक सौ पचास। वैसे यही तो आंसर है, कुछ नहीं करना आपको। जैसे तीन अंकों की कुल कितनी संख्या है जो छह से विभाज्य हैं, तो तीन अंकों की अधिकतम संख्या कहां पर है, सबसे बड़ी संख्या है नौ सौ निन्यानवे बटे छह कर दिया, और अब यहाँ पर दो भी है तो इस दो वाली भी संख्या है, दो अंकों वाली, तो उसको हमने माइनस कर दिया, आंसर आ गया। क्लियर।
तो I hope ये चीजें आपको समझ में आ रही होंगी। अब हम पढ़ते हैं एक छोटी सी बात और आपसे कर लेते हैं यहाँ पर कि जैसे अब हम अगले क्वेश्चन जो करने वाले हैं वो ये है कि इकाई का अंक और दहाई का अंक। मैंने मान लीजिए कोई संख्या मान ली एक्स वाई, ठीक है, ये मेरी कोई भी संख्या है, जैसे मैं यहाँ पर बारह लिख सकता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पर एक संख्या लिख दी और ये मैंने उसका सेंटेक्स लिख दिया, ठीक है, सेंटेक्स आप समझ रहे होंगे। तो अब अगर मुझे इस बारह को डिनोट करना है इकाई दहाई के रूप में तो कैसे लिखूंगा? जैसे मैंने कहा कि इसको मुझे रिप्रेजेंट करना है इकाई दहाई के रूप में, तो इकाई का अंक क्या है, तो दो लिख दिया। तो दहाई का अंक क्या है, एक है, तो दहाई में हमेशा दस का गुना होता है तब वो संख्या बनती है, क्योंकि दस एकम दस और दो कितना हो गया बारह, तो ये संख्या बनी। उसी प्रकार से अगर मुझे इसे डिनोट करना है तो इकाई का अंक इसमें है वाई लिख दिया, प्लस लगा दिया। इसके बाद x में हमेशा जो ये दहाई है इसमें हम जानते हैं कि किसका गुणा होगा, x का गुणा होगा, तो ये x का गुणा हो गया। मतलब अगर हमें मानी कोई संख्या है तो उसको हमको ऐसे रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। माना कोई संख्या एक्स वाई है तो x क्या होगा, दहाई का अंक, y क्या होगा, इकाई का अंक। जैसे मैं कहूं इस संख्या को पलट देने पर प्राप्त संख्या क्या होगी, तो अगर मैं इसी प्रकार से इसको कहूं तो इसको पलट देने पर क्या बन जाएगी, इक्कीस बनेगी कि नहीं, इक्कीस बनेगी। तो इकाई का अंक क्या, क्या होगा, एक होगा, और प्लस दहाई का अंक क्या होगा, दो होगा, तो दो में हमेशा दस का गुणा होगा तभी तो वो संख्या बनेगी, दस दूनी बीस और एक इक्कीस, तभी तो इक्कीस बनेगी ना। उसी प्रकार से इसमें क्या हो जाएगा भाई, जब एक्स वाई है तो ये पलट के क्या हो जाएगी, वाई एक्स हो जाएगी। क्या हो जाएगी, वाई एक्स हो जाएगी। तो इसको इस प्रकार से लिखना है तो कैसे लिखेंगे, तो एक्स लिख दिया और प्लस लगा दिया और टेन वाई कर देंगे, क्योंकि टेन इंटू वाई कर देंगे, तो इस प्रकार से ये पलट की संख्या ये बनेगी। इसमें बहुत सारे लड़के कंफ्यूज रहते हैं, इसलिए पहले मैंने ये चीजें बताई है। अब मैं इससे संबंधित कोई भी क्वेश्चन कराऊंगा तो आपको वो आसानी के साथ बन जाएंगी। तो वो चीज हम करते हैं अगले वीडियो में। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।